कर्नाटक चुनाव के नतीजे आपने देखे और प्रचंड बहुमत के साथ कांग्रेस की सरकार बन रही है। और कर्नाटक चुनाव ने बता दिया कि कैसे BJP को टाटा बाय बाय कहने के लिए उनका मिजाज बन चुका था और उन्होंने BJP को टाटा बाय बाय कह दिया। कर्नाटक BJP के हाथ से निकल करके कांग्रेस के हाथों में आ गया। अब बड़ा सवाल क्या है? बड़ा सवाल यह है कि जैसे कर्नाटक की जनता ने BJP को टाटा बाय बाय कहा है, क्या वैसे ही पूरे देश की जनता, क्या वैसे ही पूरे देश की जनता भी BJP को 2024 के अंदर टाटा बाय बाय कहने का मूड बना चुकी है? सवाल यह है, BJP जो है वो आउट होगी क्या और कांग्रेस जो है उसकी एंट्री होगी क्या 2024 के अंदर? बड़ा सवाल जो है वो ये है और इसी को समझने की कोशिश करेंगे। और 2014 से लेकर के 2014 से लेकर के 2022 तक, 2022 तक कब कब किस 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 सरकार रही, देश के राज्य में, देश के मैप में कौन कौन से राज्य के अंदर, कौन कौन से राज्य में BJP का वर्चस्व बढ़ता चला गया, ये मैप कैसे BJP ने भर दिया और कैसे जो है फिर ये कांग्रेस की सरकारों ने भरा और कैसे 2019 के पहले जो हालात बने थे वही हालात आज बन रहे हैं। 2019 से पहले भी स्थिति ये आई थी, आंकड़े मैं आपको दिखाऊंगा अलग-अलग करके, और ये आप देखिए मैं अलग-अलग करके इस तरह से 2014 से शुरुआत करते करते 2022 तक आपको लेकर के चलूंगा। 2019 में हालात ये हो गए थे कि BJP का सूपड़ा साफ हो गया था राज्यों से, और कैसे जो है सरकार के खिलाफ, सेंटर के खिलाफ, मोदी के खिलाफ भी एक बड़ी लहर थी, लेकिन सेना राष्ट्रवाद की जो चीजें चली उसके बाद जो तस्वीर थी वो बदल गई। लेकिन जाहिर सी बात है वो सब बातें बार बार तो नहीं हो सकती हैं। खैर, अब 2014 से 2014 से जो है इसकी शुरुआत करते हैं और 2014 से इसको समझने की कोशिश कीजिए। 2014 के अंदर जो है क्या था कि BJP के पास में ये कुछ राज्य पहले से ही थे, कुछ राज्य जो है BJP के पास पहले से ही थे, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, ये पहले से ही राज्य थे उसके पास में। 2014 में BJP के पास में दो बड़े राज्य जुड़ते हैं, एक तो नागालैंड यहां पर जुड़ता है, दूसरा आंध्र प्रदेश यहां पर जुड़ता है, दो बड़े राज्य जुड़ते हैं। अब उसके बाद में आप आइए 2015 के ऊपर, 2015 के ऊपर आप आइए और 2015 में जो है BJP के पास कौन से राज्य जुड़े और कौन से घटे उस चीज को आप देखिए। 2015 में 2015 में बीडी बी पीडीपी के साथ में पीडीपी के साथ गठबंधन हो गया था, बिल्कुल एकदम अपोजिट विचारधारा, उसके साथ गठबंधन करके जम्मू कश्मीर में सरकार बनाई थी। तो जम्मू कश्मीर में सरकार बनी। अब उसके बाद में चलिए, तो ये आप बात करिए 2016 की, दिसंबर 2016 की बात करिए और दिसंबर 2016 के अंदर किस किस के साथ में सरकार बनी, कहां सरकार बनी और कहां से सरकार चली गई, इस बात को आप समझिए। 2016 के अंदर जो है वो असम में यहां पर सरकार बनती है, नागालैंड में पहले से ही सरकार थी, असम में सरकार यहां पर बनती है। 2016 के बाद में यहां पर 2017 की आप बात करेंगे, इस चीज को थोड़ा सा गहराई से और समझिए।
2017 में BJP के पास में कौन कौन से राज्य आते हैं? 2017 में उत्तराखंड, ये एक राज्य, उसके बाद यहाँ पर हिमाचल, ये हिमाचल ऊपर वाला हिमाचल, और उसके बाद उत्तराखंड, ये दो राज्य आए। उसके बाद यूपी, ये राज्य जो है वो BJP के पास चला गया। यूपी के बाद में बिहार, उसके पास में 2017 में ही आया। बिहार के बाद में फिर उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, वो BJP के पास में आता है, और फिर उसके बाद में मणिपुर जो है वो BJP के पास में आता है। तो ये बड़े राज्य जो है वो 2017 के अंदर BJP के पास में जुड़ते हैं, और BJP सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जो है वो अठहत्तर परसेंट, अठहत्तर परसेंट हिस्से के ऊपर, देश के हिस्से के ऊपर जो है इस सत्तर परसेंट लोग वो BJP की डबल इंजन की सरकारों को, गठबंधन की सरकारों को, जो है पूर्ण बहुमत की सरकारों को, उनको चुनते हैं। तो ये जो है तस्वीर आपके सामने है, ये 2017 की तस्वीर मैं आपको बता रहा हूं, और गैर BJP जो सरकारें थी वो केवल 22 परसेंट हिस्से पर रह गई थी। ये 2017 की स्थिति है। अब उसके बाद में, उसके बाद में आप जो है वो स्थिति देखेंगे तो 2018 के अंदर आप देखिए तस्वीर कैसे बदलती है। 2018 में यहां से BJP का डाउनफॉल होना शुरू हो जाता है। 2017 में BJP पीक पर थी, लेकिन 2018 में BJP के अंदर गिरावट होनी शुरू हो जाती है, और 2018 में यहां पर राजस्थान के अंदर से सरकार चली गई, मध्य प्रदेश से सरकार चली गई, छत्तीसगढ़ से सरकार चली गई। तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ यहां से सरकार चली गई। और उसके साथ साथ आप देखिए कि कैसे जो है फिर सिक्किम, मेघालय और त्रिपुरा, मिजोरम यहां पर सरकार आती है। ये छोटे राज्य हैं जहां पर सरकारें जो है वो मेघालय के अंदर और यहां पर जो है सरकारें आती हैं, लेकिन तीन बड़े राज्य हैं यहां से सरकार चली गई और देश का ये जो बीच का हिस्सा है ये खाली हो गया, ये BJP से। अब उसके बाद में आप बात करिए 2019 की, 2019 दिसंबर की बात करेंगे तो BJP ऐसा समय था जब BJP सबसे ज्यादा, BJP का सूपड़ा साफ हुआ था। और 2019 के अंदर कौन-कौन से ऐसे राज्य थे जहां पर BJP की सत्ता जो है चली गई। यहां पर जो है 2019 में 370 लगा करके राष्ट्रपति शासन लग गया, तो सरकार तो जाहिर तौर पर नहीं रही, वैसे BJP का ही इस पर कंट्रोल था। खैर, महाराष्ट्र के अंदर से सरकार चली गई, आंध्र प्रदेश के अंदर से सरकार चली गई, और देखिए केवल 34% हिस्से के ऊपर, केवल 34% हिस्से, सबसे कम 2014 में और 2023 में अगर आप देखेंगे, ये 9 साल का पीरियड देखेंगे, 2017 में सबसे पीक पर रही और 2019 में सबसे नीचे रही, ये स्थिति है। अब उसके बाद में आगे आप बात करिए दिसंबर 2020 की, नवंबर 2020 की, और नवंबर 2020 की अगर आप बात करेंगे तो यहां पर नवंबर 2020 में जो है वो सरकार तो क्या आई, लेकिन ये सरकार अपनी ले आए। यहां पर जो है वो सिंधिया को जोड़ करके लेके आए और सिंधिया को जोड़ करके ला करके ये यहां पर जो है वो अपनी गठबंधन की सरकार, गठबंधन मतलब बीस बीस के करीब जो है विधायक लेकर के आए, फिर उनको अपने में शामिल करवा लिया, कैसे उनके फिर चुनाव हुए और फिर उसके बाद में इनकी जीत हुई। तो ये मध्य प्रदेश में भी इनकी सरकार बन गई दिसंबर 2020 के अंदर। उसके बाद में आप बात करिए अगस्त 2022 की, और अगस्त 2022 की अगर आप बात करेंगे तो अगस्त 2022 में क्या खेल होता है वो आप देखिए। अगस्त 2022 के अंदर जो है वो कर्नाटक, ये यहाँ पर यहाँ पर जो है वो महाराष्ट्र में अपनी असम गुवाहाटी जो ऑपरेशन चला था, यहाँ पर जो विधायक उड़ करके गए थे ये यहाँ पर, और वहाँ से जाकर के सरकार बन करके आ गई। तो ये जो है वो अगस्त 2022 के अंदर हुआ। और उसके बाद में अब जो स्थिति आप देखेंगे आज की स्थिति, तो आज की स्थिति ये है कि कर्नाटक के अंदर से सरकार जो है वो चली गई है और अब जो है यहाँ से कर्नाटक से सरकार चली गई है और देश के 43 फीसदी लोग, 43 परसेंट हिस्से पर चौवालीस फीसदी लोग जो है वो BJP की सरकारों को देख रहे हैं, जबकि सत्तावन फीसदी यानी 40 और 60 का रेशो हो गया है। 40 परसेंट पर BJP और 60 परसेंट पर गैर BJP शासित राज्य है। अब इसमें भी दूसरी बात आप और समझिए, दूसरी बात आप और समझिए कि कितने राज्य ऐसे हैं जहाँ पर BJP की सरकार है, पूर्ण बहुमत की सरकार, और कितने राज्य ऐसे हैं, बड़े राज्यों की बात करेंगे, जहाँ पर कांग्रेस की सरकार है। कांग्रेस और BJP दोनों अब 2024 के चुनाव के लिए कितने आमने सामने हैं देखिए आप। एक राज्य कर्नाटक जिसमें BJP कांग्रेस की सरकार पूर्ण बहुमत की आज बन चुकी है। दूसरा राज्य यहाँ पर जो है वो राजस्थान के अंदर चल रही है। तीसरा राज्य जो है छत्तीसगढ़ यहाँ पर चल रही है। तो तीन बड़े राज्य जो हैं वो कांग्रेस की सरकारों के हैं। अब उसके साथ में आप देखिए BJP के लिए अगर आप देखेंगे तो BJP की जो सरकार जो अपने दम पर चल रही है, महाराष्ट्र में अपने दम पर नहीं है, वो गठबंधन की सरकार है। ये यहाँ पर जो है गुजरात में एक, ये यहाँ पर जो है मध्य प्रदेश में दो, और ये यहाँ पर तीन नंबर, तीन नंबर जो है वो यूपी के अंदर। तो तीन बड़े राज्य, अब देखिए हरियाणा में गठबंधन की सरकार है BJP की, यहाँ पर जो है वो उत्तराखंड में BJP की पूर्ण बहुमत की सरकार है, लेकिन यहीं पर जो है फिर वो अगर लगाओगे तो कांग्रेस की भी सरकार है। ऐसे फिर अगर लगाएँगे, अगर आप हरियाणा को गिनेंगे तो यहाँ पर बिहार में भी कांग्रेस की गठबंधन की सरकार है, यहाँ पर जो है झारखंड में कांग्रेस की गठबंधन की सरकार है। तो मैं गठबंधन की सरकारों को नहीं, बड़े राज्यों को जहाँ पर पूर्ण बहुमत की खुद के दम पर सरकार है, तो कांग्रेस की सरकार जो है वो भी तीन बड़े स्टेट के अंदर है और BJP की सरकार वो भी तीन बड़े स्टेट के अंदर है। नॉर्थ ईस्ट के स्टेट की आप बात करें तो वहाँ पर जो है वो यही रहता है कि सत्ता जिसके केंद्र में होती है वहीं के उसी के साथ में तकरीबन ये राज्य चले जाते हैं। तो खैर अब सवाल यही है कि क्या वाकई आज जो स्थिति दिखाई दे रही 2023 से पहले, और अभी जो है वो मध्य प्रदेश में भी चुनाव होने हैं, और मध्य प्रदेश में क्या कुछ होगा, राजस्थान में चुनाव होने हैं वहां पर क्या होगा, छत्तीसगढ़ में चुनाव होने हैं वहां क्या होगा। अगर इन तीन राज्यों में कांग्रेस जो है, इन तीन राज्यों के अंदर कांग्रेस अपनी दोबारा से सत्ता बना लेती है तो BJP के पास केवल दो राज्य बच जाएंगे, ये गुजरात बचेगा और यूपी बचेगा। इसके अलावा BJP के पास कोई राज्य नहीं होंगे। जबकि कांग्रेस अगर हासिल कर लेती है तो कांग्रेस के पास कर्नाटक एक राज्य होगा, राजस्थान दूसरा राज्य होगा, मध्य प्रदेश तीसरा राज्य होगा और छत्तीसगढ़ जो है वो चौथा राज्य होगा। कांग्रेस के पास चार बड़े राज्य होंगे और BJP के पास केवल दो बड़े राज्य होंगे। सोचिए 2024 से पहले की स्थिति, ये वाकई ये जो गणित है ना, ये हिला देने वाला है। तो बहरहाल अगर आपने आखिरी तक सुना है तो बहुत धन्यवाद आपका। लोगों तक भी पहुंचाइए इस वीडियो को, ताकि लोग भी समझ पाए आसान भाषा में कि BJP, नरेंद्र मोदी, मोदी को कोई नहीं हरा सकता है, हारना मुमकिन नहीं है। ये तो बाजी पलट चुकी है, बाजी पलट चुकी है और दो राज्यों में BJP बच रही है और चार राज्यों में कांग्रेस जो है वो बच रही है। अब ऐसे में मोदी कब तक अपने दम के ऊपर जो है वो कहते रहेंगे डबल इंजन डबल इंजन, लोगों के इंजन, लोगों ने जो है इंजन को फेल कर दिया है। तो लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए, बताइए, लोगों को पता चले कि कैसे जो है मुमकिन है हार भी और हो भी रही है हार। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।